रूहेलखंड की धरती Bareilly से हमारा एक खास कार्यक्रम लगातार जारी है और अब हमारे साथ कुछ नए मेहमान जुड़े हैं, इनसे बातचीत करेंगे। सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, युवा भी हैं, समाजवादी पार्टी के भी नेता हैं। लेकिन सबसे पहले मैं समाजवादी पार्टी के नेता से शुरुआत करूंगा। बड़े बड़े दावे और बड़े बड़े वायदे अपने घोषणा पत्र में आपने किए, मुफ्त में पेट्रोल देने तक की आपने बात की, बिजली आप कहेंगे मुफ्त में देंगे। क्या ये ऐसी चीजें हैं कि आप सिर्फ लोक लुभावन वायदों के सहारे सत्ता चाहते हैं या ये संभव भी हो पाएंगी धरती पर?
देखिए, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी की खासियत है, वो जो घोषणा पत्र में देते हैं वो शत प्रतिशत पूरा करते हैं। माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने भी जो घोषणा पत्र आज तक जो घोषणाएं करी सारी पूरी करी। इसके अलावा भी मेट्रो चलाने की बात हमारे घोषणा पत्र में नहीं थी, मगर लखनऊ में मेट्रो चलाई गई। हमारे एक्सप्रेस वे बनाने की बात घोषणा पत्र में थी, वो तक लागू की गई। तो जो हमारे घोषणा पत्र में है, चाहे वो तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देने की हो, सिंचाई के लिए किसानों के सहयोग करने के लिए सिंचाई के लिए बिजली फ्री हो, या फिर पुरानी पेंशन जो बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है, अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कोई घोषणा पत्र में करा है वो सब चीजें पूरी होंगी। इसके अलावा भी जनहित के जो कार्य होंगे सारे पूरे किए जाएंगे।
हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी से भी हैं, आप आइए। इनके घोषणा पत्र में तो इस बार मुफ्त की चीजों की भरमार है, ये भी फ्री दे देंगे, ये भी फ्री दे देंगे, वो भी फ्री दे देंगे। आपको क्या लगता है भारतीय जनता पार्टी को क्या ये संभव हो पाएगा या आप लोग किस तरीके से इस पर अपनी प्रतिक्रिया देंगे?
देखिए, पहले तो मैं सादर प्रणाम करती हूँ सबको और अपना नाम बताती हूँ, शीतल गुलाटी हूँ मैं, भारतीय जनता पार्टी Bareilly में महानगर में मंत्री हूँ। और साथ ही अब मैं ये कहना चाहती हूँ कि भारतीय जनता पार्टी केवल घोषणाएं नहीं करती, भारतीय जनता पार्टी संकल्प करती है और उन संकल्पों को पूरा करने की पूरी प्रेरणा करती है, पूरी पूरी इच्छा शक्ति से उसको पूरा करने की प्रयास करती है।
अपना खुद काम देना पड़ेगा, सरकारी नौकरी नहीं मिल पाएंगी, ये मेरी बात नोट कर लीजिए, चाहे कोई कुछ भी कहे। इस शेर के साथ मैं कहूंगा कि सरकारी नौकरी के लिए हमें खुद अपने उद्योग लगाने पड़ेंगे, काम करना पड़ेगा। मैं अपना उद्योग लगाऊंगा। हाँ, ये हो सकता है सरकार से हम पैसा लें।
बिल्कुल यही बात आजकल सुनने में भी मिलती है, सरकारें करती हैं कि नौकरी देने वाले बनिए, लेने वाले नहीं। आप तो एक युवा हैं, इन्होंने जिस तरह की बात रखी, आप एक युवा होने के नाते आपके क्या सपने हैं, क्या उम्मीदें Bareilly से हैं, या जो भी आपकी Uttar Pradesh में नई सरकार बनेगी वो क्या कुछ आप लोगों के लिए करे?
सर, दो चीज़ें कहना चाहूँगा। पहली बात तो भारतीय जनता पार्टी को भारतीय बेरोजगारी पार्टी होना चाहिए, क्योंकि इन्होंने यहाँ के जितने इंडस्ट्री थे वो सारे सारे बंद करने का काम किया, जिससे यहाँ पे अ, हमारी Bareilly में कोई रोजगार का साधन है नहीं। दूसरी बात, जो छात्रों ने आंदोलन किए उन 600 छात्रों पर प्रयागराज में मुकदमे लिखा दिए गए। बाकी छात्रों ने
चाहते क्या हैं, क्या कुछ होना चाहिए, ये बताइए आप।
होना ये चाहिए कि जो इन्होंने कहा था कि लैपटॉप बांटने चाहिए वो लैपटॉप नहीं बांटे। हालांकि समाजवादी पार्टी में तो मिले थे लैपटॉप, सभी को मिले थे, इस सरकार में लैपटॉप भी नहीं मिले। तो हमारा युवा आगे कैसे बढ़ेगा, उसे रोजगार कैसे मिलेगा? रोजगार पर कोई काम नहीं हुआ है। कहा तीन करोड़ रोजगार दिए, बल्कि सत्य यह है कि एक दो करोड़ को पैदल तो कर दिया, लेकिन रोजगार देने का कोई काम नहीं किया।
बहुत बढ़िया आपने सवाल उठाया और युवाओं की सबसे बड़ी उम्मीद यही रहती है कि उनके लिए रोजगार के अवसर हों। लेकिन हमारे साथ एक महिला भी हैं, आप आगे आइए। अगर मैं महिलाओं की बात करूं, इस बार तो हालांकि सभी राजनीतिक दलों ने महिलाओं की बात की है, उनके सशक्तिकरण की बात की है, लेकिन महिलाओं के मुद्दे आपको लगता है कि उतने उठ पाते हैं जितने उठने चाहिए चुनावों में?
महिलाओं को सबसे पहले जो भी सरकार आती है वो महिलाओं के बारे में बात ज़रूर करती है और मेरा मानना है कि जो मौजूदा सरकार है उसमें फिर भी महिलाओं के लिए सम्मान है, सम्मानजनक दृष्टि से देखा जाता है। जो दूसरी सरकार की यहाँ पर बात हो रही है, उस सरकार में महिलाओं के प्रति कितनी अभद्र और निराशाजनक टिप्पणियां की गईं, किस तरह का माहौल था उस सरकार में। आज उस सरकार में, इस सरकार में कम से कम वो माहौल देखने के लिए हमें नहीं मिलता। और उम्मीद यही है कि अब की जो सरकार बनेगी उसमें महिलाओं को सम्मान की दृष्टि से देखा जाएगा, समानता का अधिकार दिया जाएगा और महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए पुरजोर प्रयास सरकार करेगी।
देखिए, बिल्कुल आपने सही सवाल उठाए और सबसे बड़ी बात यही है कि जो उम्मीदें जनता की होती हैं उन उम्मीदों पर सरकारें खरा उतरें, विधायक जो चुनकर जाए वो खरा उतरें। आप किस तरीके से देखते हैं, आप युवा भी हैं, रूहेलखंड के इलाके की अगर मैं बात करूं, ये काफी पिछड़ा इलाका ये माना जाता था, आपको लगता है कि पिछले पांच वर्षों के अंदर कोई बदलाव यहां देखने को मिला?
आ, बिल्कुल, इस रूहेलखंड की अगर हम बात करें तो बदलाव बिल्कुल मिला, लेकिन मैं ये बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि सभी चुनावी पार्टियां चुनाव के समय बड़े बड़े वादे करती हैं। हमें वो वादे देखने के बजाय उन्होंने उनका रिपोर्ट कार्ड देख करके उन्होंने अपने पिछले कार्यकाल में कैसा काम किया उस पर हमें वोट देना चाहिए। और हमें आ, समाज को जोड़ने वाली पार्टियों के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए, बनस्पत उनके साथ जो तोड़ने का काम करें। क्योंकि अगर विकास होगा, रोडें अच्छी होंगी तो वो किसी एक धर्म विशेष के लिए नहीं हो सकती। अगर बिजली 24 घंटे आएगी तो किसी धर्म विशेष के लिए नहीं आएगी। विकास जब भी होता है वो पूरे समाज के लिए होता है। विकास कभी भी किसी एक जाति या एक धर्म विशेष के लिए नहीं होता। तो हमें, मैं मानता हूं कि राजनीतिक उन दलों को सपोर्ट करना चाहिए, उनको वोट देना चाहिए जो सबको, समाज को साथ में लेकर के और राजनीति करना जानते हैं, जिनके पास एक दिशा है कि हमें अपने देश को सबको साथ में लेके, कि हम किसी को भी ये नहीं कह सकते किसी एक जाति विशेष को कि इसको अलग करके हम हिंदुस्तान से देख सकते हैं। हिंदुस्तान एक ऐसा गुलिस्तां है जिसमें विभिन्न अलग अलग फूल हैं, उन सब फूलों को साथ में लेकर के हमें कैसे देश को, अपने भारत को एक बेहतर भारत बनाना है। जो पार्टी का विजन।
देखिए, सबसे बड़ी बात यही है और लोकतंत्र की मजबूती भी इसी में है। हमारे साथ एक बार फिर से हम राजनीतिक दलों से बातचीत करेंगे। जिस तरह की बातें आपने सुनी, सबसे बड़ा आरोप समाजवादी पार्टी पर लगता है जब आपकी सरकार आती है तो अपराधी निरंकुश हो जाते हैं, अपराध का बोलबाला बढ़ जाता है। इस बार अगर आपकी सरकार बनी तो यह बहुत बड़ी चुनौती आप लोगों के लिए खुद भी हो सकती है।
देखिए, समाजवादी पार्टी की सरकार में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने डायल हंड्रेड की व्यवस्था करी जो विश्व स्तरीय है। न्यूयॉर्क की तर्ज पर Uttar Pradesh की पुलिस को अपग्रेड किया गया। दस नब्बे जैसी व्यवस्था देके लड़कियों के और महिलाओं की सुरक्षा की बात की गई और काम किया गया। सबसे महत्वपूर्ण बात जो निकल के आती है वो ये है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में चाहे वो एक्सप्रेस वे बनाने की बात हो, चाहे जो भी हो, काम कुछ नहीं किया है, सिर्फ आंकड़ों में बात होती है। Bareilly में एक भी 300 बेड का हॉस्पिटल सिर्फ अखिलेश यादव जी ने बनाया था, उसके बाद कोई नया हॉस्पिटल नहीं बनाए, कोई नई शैक्षिक व्यवस्था करी गई हो, कोई कॉलेज खड़ा हो तो बताएं, कोई नया हॉस्पिटल बना हो तो बताएं, कोई नया एक्सप्रेस वे पूरे रोहिलखंड से होकर गुजरा हो तो बताएं, कोई एक्सप्रेस वे शुरू किया गया।